नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी किचन बनवा रहे हैं तो ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा दोस्तों, चूँकि इनके पास खास तौर पर दोस्तों किचन बनवाने के लिए जगह की कोई कमी नहीं थी, लेकिन दोस्तों प्लानिंग सही ना होने की वजह से दोस्तों इन्होंने अपने किचन का निर्माण दोस्तों पूरा का पूरा खराब तरीके से करवा लिया, ठीक है। घर बिल्कुल अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है दोस्तों, बहुत सारे काम होने इसमें बाकी है दोस्तों। अभी से बिल्कुल जो है वो टेक्निकली ये बहुत गलत किचन बनाया जा रहा है, आपको ये गलती नहीं करनी है। यही कारण है दोस्तों मैं आपके तक ये वीडियो पहुंचा रहा हूं। एंट्रेंस कभी भी दोस्तों तीन फीट से कम किचन का नहीं देना चाहिए। साइज़ की बात कर लेते हैं, बहुत बड़ा साइज़ आपको दिख रहा होगा दोस्तों किचन का, वाकई में है भी। तेरह फीट बाई बारह फीट में इस तरीके के किचन बनाया जा रहा है। आ, बहुत लोगों के घर में दोस्तों इस तरीके के इतने बड़े दोस्तों बेडरूम नहीं होते, ठीक है, जितना बड़ा ये किचन बनाया जा रहा है। स्लैब ढालने में भी गलती की गई है दोस्तों, इसकी ऊंचाई जो होनी चाहिए वो नहीं दिया गया है। क्या फ़ायदा दोस्तों इतने बड़े और शानदार जगह को आप किस तरीके से बर्बाद कर लेते हैं, ये इस वीडियो में आप बहुत हद तक देखने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पर बनाइए दोस्तों, इसी तरीके के बेसिक जानकारी मैं आपको इसी चैनल पर अपलोड करके देता हूं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों तक शेयर कीजिए। किस तरीके से गलती हुई है सबसे पहले देख सकते हैं दोस्तों, ये अभी इसमें मिट्टी भरा जाना बाकी है, ठीक है। वो जो जगह है ना उस लेवल तक मिट्टी भरा जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ तक दोस्तों पीसीसी किया जाएगा इस लेवल पर, ठीक है। उसके बाद में फ्लोरिंग होगा। लेकिन दोस्तों आप देखेंगे इस इससे दोस्तों तीन इंच ऊंचाई पर दोस्तों इस तरीके से जो है वो आपका टाइल्स वगैरह आएगा। बहुत ही कम जगह दोस्तों, यहाँ पे कोई व्यक्ति अगर खड़ा होता है ना, बहुत ही झुक करके उसको दोस्तों इस वाले स्लैब पे काम करना होगा। प्रमाण के लिए दोस्तों मैं आपको मेजरमेंट दे देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, लगभग लगभग मैं आपको दे रहा हूँ दोस्तों तीस इंच का जो है वो स्लैब टॉप है, ठीक है। वो भी तब जब नीचे से फ्लोरिंग अभी नहीं किया गया है, ये और घटेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि काम करना यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल जरूर से होने वाला है, ठीक है। इसको कभी भी दोस्तों दो फीट दस इंच से कम ना दीजिएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा बढ़ा भी दीजिएगा तो ऊंचाई पे काम आप नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा नीचे भी रहेगा तो झुक के काम करने से थकान जल्दी आएगी। इतना जगह रहते हुए दोस्तों आप देख सकते हैं सिंक का इनको जगह कहाँ पे मिला है। कॉर्नर पे हमेशा से सिंक देने से बचना चाहिए। अब ये दोस्तों इस कॉर्नर पे इस तरीके से अगर आप सिंक दे रहे हैं ना, आपको मैं बता रहा हूं दोस्तों कि यहाँ पे अगर खड़ा होते हैं उस वाले कॉर्नर पे दोस्तों अगर आपका हाथ भी चल जाए ना तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। आप आधे सिंक में ही अपना हाथ रख पाते हैं, ठीक है। पूरी तरीके से सिंक ये यूज करने के लिए आपके पहुंच से बाहर हो जाती है, तो कभी भी कॉर्नर पे इस तरीके से सिंक ना दे। कॉर्नर देने से एक और घाटा है दोस्तों, इधर भी इसका छींटा पड़ रहा है और इसका छींटा इधर भी पड़ रहा है, दोनों जगह दोस्तों आपको डिस्टर्बेंस मिल रही है, ठीक है। यही दोस्तों अगर यहाँ पे अगर आपने दोस्तों सिंक दिया होता, डिस्टर्बेंस यहीं पे कंट्रोल हो जाता। इसके बाद दोस्तों आपका पूरा का पूरा एरिया सामान वगैरह रखने के लिए, किचन अप्लायंस वगैरह के लिए इस्तेमाल में लिए जा सकते थे। कोशिश कीजिए दोस्तों कि जो एंट्रेंस है ना, उसके जितना नज़दीक सिंक दिया जाए उतना ही सही है। अगर दोस्तों आपको इसके जस्ट बगल में आप, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे दोस्तों सिंक दे दिया जाए, यहीं पे दोस्तों इनको फ्रिज भी रखना हो तो कैसे होगा, किचन अप्लायंस के लिए क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे ग्रेनाइट का एक पार्टीशन दिया जा सकता है जिससे सिंक का पानी उधर रह जाएगा और फ्रिज आपका बिल्कुल सुरक्षित रहेगा। तो ये सिंक का जगह बिल्कुल भी यूजर फ्रेंडली नहीं है। अगर आप बनवाएंगे उसके बाद आपको पता चलेगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों, आप इस तरीके के गलती से बचेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।